दोस्तों, आज हम बात करेंगे sharbat e deenar के बारे में, जो कि एक हर्बल unani medicine है। देखिए दोस्तों, ये जो है लीवर की बीमारियों के लिए काफी इफेक्टिव है। लीवर का बढ़ जाना, पीलिया यानी जॉन्डिस, हेपेटाइटिस, पेशाब का पीला होना, पेशाब में तकलीफ होना जैसी बीमारियों में फायदेमंद है। तो आज हम ये sharbat e deenar के बारे में बात करेंगे कि किस तरह की ये मेडिसिन है, इसके फायदे क्या हैं, कैसे आपको लेना है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, ये सारी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। दोस्तों, अगर पहले इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें, यानी कि ये sharbat e deenar में क्या-क्या है, अगर इसकी बात करें तो देखिए इसमें जो है तुख्म कासनी, तुख्म कसूस, गुले गावजवान, कंद सफेद, रेवन चीनी आदि इस प्रकार की चीजों से मिलाकर इसे जो है बनाया जाता है, जिससे ये मेडिसिन बनके तैयार होती है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए ये जो है लीवर के लिए काफी यूजफुल जो है मेडिसिन है। हेपेटाइटिस, जॉन्डिस, लीवर स्प्लीन का बढ़ जाना जैसी समस्याओं में काफी फायदा करता है। दोस्तों, इसके अलावा लीवर की जगह में दर्द होना, मसाने में दर्द होना, पेशाब पीला होना, पेशाब करने में तकलीफ होना जैसी इस प्रकार की प्रॉब्लम में भी फायदा करता है। अब देखिए इसके अलावा लीवर की सूजन, रहम की सूजन, पेट की सूजन जैसी हर तरह की सूजन को दूर करने में काफी यूजफुल जो है ये होता है। दोस्तों, इसके अलावा ये बॉडी में जमा एक्स्ट्रा पानी को निकालने में हेल्प करता है। और देखिए इसके अलावा अगर आपको कब्ज की समस्या है तो कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन को दूर करने में भी मदद करता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से इसके जो है फायदे हैं। यानी अगर कुल मिलाकर बात करूं तो ये लीवर और इससे रिलेटेड बीमारियों के लिए एक अच्छी दवा है, आप इसको जो है ले सकते हैं। अब अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि आपको इसे कैसे लेना होता है, अगर इसकी बात करें तो देखिए 20 से 40 एम एल तक आप इसे जो है ले सकते हैं। और आप इसे जो है 100 एम एल अर्क बादियान या ताजे पानी के साथ सुबह शाम खाना खाने के बाद है वो ले सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका ऐसा कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन तब भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। अब दोस्तों देखिए, कुछ मैं आपको एडवाइस भी देना चाहूंगा। अगर आप इस sharbat e deenar लेते हो तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपको अल्कोहल नहीं लेना है। इसके अलावा मिर्च मसाले वाला खाना, तला भुना खाना, बाहर का खाना पीना, ये सब आपको बंद करना है। देखिए हेल्दी फूड लीजिए, ताजी हरी सब्जियों का सेवन करें और टाइम पे खाइए, टाइम पे सोइए, एक्सरसाइज जरूर करिए।
तो इन सब एडवाइस को आप फॉलो जरूर करिए ताकि आपको ये sharbat e deenar का अच्छा खासा रिजल्ट है वो देखने को मिले। तो दोस्तों ये थी sharbat e deenar के बारे में जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.